Afghanistan के शेरों की तबाही मैदान से रोते हुए निकले South Africa के खिलाड़ी, बदले की आग में धधक रहे थे राशिद खान। Afghanistan ने रचा सबसे बड़ा इतिहास। South Africa पर कहर बनकर टूटे अफगानी गेंदबाज, थर-थर कांपते रहे सारे बल्लेबाज। एक फैसले ने अफ्रीका को किया बर्बाद, Afghanistan ने वनडे में बनाया महारिकॉर्ड। सांसें रोक देने वाले मैच की पूरी कहानी, अफगानी शेरों ने कैसे पलट दी हारी हुई बाजी। राशिद खान ने लिया वर्ल्ड कप सेमीफाइनल की हार का बदला। Afghanistan और South Africa का पहला वनडे मुकाबले। Afghanistan के 11 खिलाड़ियों के सीने में बदले की आग धधक रही थी। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में South Africa ने Afghanistan को हराकर बाहर कर दिया था। उस दिन राशिद खान के साथ Afghanistan का हर खिलाड़ी मैदान में रोया था। उस दिन के बाद से आज पहली बार South Africa और Afghanistan के बीच पहला वनडे मैच खेला गया। South Africa को अंदाजा भी नहीं था Afghanistan के घायल शेर कितनी तबाही मचाने वाले हैं। आज तक Afghanistan इंटरनेशनल cricket में South Africa को हरा नहीं पाई थी, लेकिन आज इतिहास पलटने वाला था। South Africa ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला कर लिया। रीजा हेंड्रिक्स और जॉर्जी ओपनिंग में आए थे। 9 और 11 रन बनाकर दोनों ही ओपनर फजल हक फारूकी का शिकार बन गए। फारूकी की आग उगलती गेंदों के सामने कप्तान मार्करम ने भी सरेंडर कर दिया और सिर्फ 2 रन बनाकर ही बोल्ड हो गए। ipl में दिल्ली की तरफ से तबाही मचाने वाले ट्रिस्टन स्टब्स इस बार खाता भी नहीं खोल पाए और गजनफर ने 0 के स्कोर पर उनको भी पवेलियन लौटा दिया। विकेट कीपर बल्लेबाज वेरेन भी 10 रन बनाकर आउट हो गए और जैसन स्मिथ भी बिना खाता खोले ही पवेलियन चले गए। यानी South Africa के 36 रन पर ही 7 विकेट गिर चुके थे। 50 रन का आंकड़ा छूना असंभव दिखाई दे रहा था, लेकिन इसके बाद नए बल्लेबाज वियान मुल्डर क्रीज पर दीवार बनकर खड़े हुए और अकेले 52 रनों की पारी खेलकर South Africa के सम्मान को बचाया और टीम का स्कोर 100 के पार पहुंचा दिया। South Africa की पूरी टीम 106 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। 8 बल्लेबाज ढाई का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाए। Afghanistan को इंटरनेशनल cricket में पहली बार South Africa को हराने के लिए 50 ओवर में 107 रन बनाने थे। पूरी दुनिया को लगा था Afghanistan ये आसानी से मैच जीत जाएगी, लेकिन South Africa के गेंदबाज भी पलटवार के लिए तैयार थे। ओपनिंग में आए रहमानुल्लाह गुरबाज को लुंगी नगीडी ने 0 के स्कोर पर ही पवेलियन लौटा दिया। रहमत शाह भी 8 रन बनाकर विकेट दे गए। यहां तक कि रियाज हसन भी 16 रन बनाकर बोल्ड हो गए। कप्तान हशमतुल्लाह शहीदी भी 16 रन के निजी स्कोर पर आउट होकर चले गए। Afghanistan के 4 विकेट भी बहुत जल्दी गिर गए थे। मैच पूरी तरह से फंस चुका था। South Africa के गेंदबाजों ने पलटवार कर दिया था। ऐसा लग रहा था अफ्रीका के गेंदबाज टीम पर शिकंजा कस देंगे, लेकिन इसके बाद वो हुआ जिसे अफ्रीकी गेंदबाज सारी जिंदगी याद रखेंगे। अजमतुल्लाह ओमरजई और गुलबदीन नईब ये दोनों ही बल्लेबाज क्रीज पर सीना तान कर खड़े हो गए और धुआंधार अंदाज में गेंदबाजों पर अटैक करना शुरू कर दिया। दबाव में Afghanistan के दोनों बल्लेबाजों की रणनीति ने South Africa को भी हैरान कर दिया। ओमरज़ई ने भी दो छक्के लगाए और नईब ने भी दो छक्के और तीन चौके लगाकर नाबाद चौंतीस रनों की बेमिसाल पारी खेली और 26 ओवर के अंदर Afghanistan छह विकेट से इस मैच को जीत गई। Afghanistan ने इतिहास रचते हुए अंतर्राष्ट्रीय cricket में South Africa को पहली बार हरा दिया है। Afghanistan से हारने के बाद अफ्रीका के सभी खिलाड़ी भावुक होकर मैदान से बाहर जा रहे थे। पहले ही मैच में अफगानी शेरों ने सेमीफाइनल की हार का हिस्सा बराबर कर लिया और महारिकॉर्ड बनाकर अफ्रीका को धूल चटाई है। आप भी कमेंट करके Afghanistan को इस जीत की बधाई दीजिए और वीडियो को दोस्तों तक पहुंचा।